नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। आज मैं लेके आई हूँ बची हुई रोटी से बहुत ही यूजफुल और टेस्टी recipe फ्रेंड, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बच्चे भी इसे बना सकते हैं और बहुत ही कम चीज़ों से बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। इसके सामने पिज़्ज़ा बर्गर सब फेल है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की बहुत ही ईजी और सिंपल recipe.
इस recipe के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे तीन आलू को उबाल के छिलके ले लिया है फ्रेंड्स। अब इसे हमें मैश कर लेना है। आप चाहे तो मैसर से मैश करें, हाथों से करें। मैं यहाँ पे फॉक से मैश कर लेती हूँ इसे। और बहुत ज़्यादा बड़ी गुठलियाँ ना होनी चाहिए, अच्छे से इसको मैश कर लें। तो ये देखिए आलू हमारा रेडी है। अब इसमें हम लोग मसाले ऐड करते हैं। तो मसालों में सबसे पहले यहाँ पे आधी छोटी चम्मच नमक ले लिया है, या फिर आप स्वाद के अनुसार ले लें। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच लेंगे यहाँ पे चाट मसाला या फिर अमचूर पाउडर, इसको चटपटा बनाने के लिए। अब इसके बाद मैंने थोड़ा सा यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया ले लिया, एक मिर्ची को बारीक काट के ले लिया और थोड़ा सा पुदीना को भी मैंने बारीक काट के ले लिया है। पुदीना अवेलेबल हो तो ज़रूर डालें, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। इन सारे मसालों में से एक कोई मसाला नहीं भी हो आपके पास तो भी इस recipe को बना सकते हैं, ऐसा कोई फास्ट एंड रूल नहीं है इसका। तो ये आलू मसाला हमारा रेडी है, इसको रख देते हैं साइड में। अब हमें बनाना है एक चटपटा सलाद, तो उसके लिए एक बर्तन ले लेंगे और इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइस में काट लिया है, एक टमाटर को भी बीज निकाल के ऐसे लंबे स्लाइस में काट लिया है। अब इसको इस बर्तन में ऐड कर लेते हैं मिक्स करके। इसके बाद इसमें भी हम लोग फ्लेवर ऐड करेंगे। इसको चटपटा बनाने के लिए थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर और एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। नींबू के रस के जगह आप विनेगर भी ले सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और काफ़ी चटपटा बनके ये तैयार होता है। ये जो सलाद है तो ये हमारा बिल्कुल मस्त दिखने वाला कलर बहुत ही सुंदर दिखता है। ये तैयार है फ्रेंड्स, तो इसको साइड में रखते हैं। अब मैंने यहाँ पे रोटी ले लिया है, तो रोटी या तो आप ताज़ी भी ले सकते हैं या फिर बची हुई रोटी को भी आप बिल्कुल इसमें यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये चार रोटी ले लिया। अब एक में मैं फिलिंग करके दिखा देती हूँ। तो आधे रोटी में हम लोग इसमें लगाएंगे टोमेटो केचप यानी कि सॉस, और आधे रोटी में हम लोग इसमें लगाएंगे हरे धनिए की चटनी। तो इससे क्या होता है ना, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। हरे धनिए में बहुत तीखा होता है, तीखा हरा धनिया की चटनी बनाएं और मीठा सॉस, तो ये मीठा और तीखा वाला फ्लेवर आएगा। और हमारा आलू मसाला तो है ही चटपटा, ऊपर से सलाद हमारा चटपटा है, तो बहुत सारा फ्लेवर मिलके ये सैंडविच तैयार होता है फ्रेंड्स, roti sandwich. तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद हमें आलू का मसाला इसमें स्प्रेड करना है, बहुत ही पतली लेयर लगानी है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं स्प्रेड करेंगे आलू मसाला, नहीं तो वो फिर आलू आलू ही लगेगा। उसके ऊपर से हमने जो सलाद बनाया था ना नींबू और मिर्ची वाला, वो हम लोग इसके ऊपर रखेंगे और बस कुछ नहीं करना, इस रोटी को ऐसे इसके ऊपर से फोल्ड कर देना है और ये हमारा roti sandwich बनके तैयार है। तो बहुत ही ईजी फ्रेंड्स, बिल्कुल बच्चों का खेल है ये जो roti sandwich है। आप कभी भी रोटी आपकी बच जाए सुबह का, शाम का, या फिर कभी भी रोटी एक्स्ट्रा बन जाए तो आप बिल्कुल भी टेंशन फ्री रहिए, क्योंकि इसे बच्चों के ब्रेकफास्ट में या फिर स्नैक्स में दे सकते हैं और बहुत ही पसंद से बच्चे खाते हैं, बहुत ही मज़ा आता है। एक सैंडविच में एक और बना के दे दिखाती हूँ। तो आधे में सॉस लगाया, आधे में ग्रीन चटनी लगाई और ये आलू मसालों को स्प्रेड कर लेंगे। और आलू मसाला की जगह आप कोई भी मसाला स्टफ़ कर सकते हैं। इवन आपके पास कोई सब्जी बच गई है तो उसको भी फील कर सकते हैं इन सॉस और चटनियों के साथ। उसके ऊपर से सलाद लगाएंगे और सलाद में आप कुकुम्बर, कैबेज कोई भी सलाद ले सकते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल तैयार हो गया फ्रेंड्स। इसको अब हम लोग सेक लेंगे। तो एक तवा गरम किया है, उसके ऊपर से मैंने बटर लगा लिया। बटर के जगह आप घी या तेल भी लगा सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप अपने मन चाहा पसंद, मन चाहा फ्लेवर, मन चाहा टेस्ट के अकॉर्डिंग आप बिल्कुल बना सकते हैं। और इसको हल्का से इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि ये थोड़ा सेट हो जाए, अंदर की सारी चीज़ें वो बाहर ना निकल पाए। और एक मिनट मीडियम फ्लेम पे सेकने के बाद इसको फ्लिप करके दूसरी तरफ भी सेक लेंगे। लो फ्लेम पे नहीं सेकेंगे, नहीं तो रोटी जो है काफ़ी चुई हो जाएगा, टाइट हो जाएगा। तो इसको मीडियम फ्लेम पे बस एक आध मिनट इसको टोस्ट कर लें। और ये हमारा roti sandwich, roti burger, कुछ भी नाम दे ले, बट खाने में ये बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही यूनिक, बहुत ही चटपटा स्नैक्स है फ्रेंड्स। इसे आप शाम के चाय में कभी भी किसी को भी बना के दें, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो ये हमारा roti sandwich है वो बिल्कुल बन के तैयार है। बहुत ही अनोखी रेसिपी है फ्रेंड्स और बहुत ही सिंपल। तो प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अपना कीमती फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो एक roti sandwich को मैं यहाँ पे आपको कट करके दिखा रही हूँ कि ये अंदर से भी कितना फ्लेवरफुल और बहुत ही कलरफुल दिखता है। तो ये देखिए हमारा roti sandwich बहुत ही मस्त मस्त वाला बनके तैयार है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये बहुत ही छोटी, सिंपल और इजी रेसिपी आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को SBSCRIBE नहीं किया तो SBSCRIBE करके बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।